और अगला सवाल आ रहा है, आयती के तरफ से आयते पुछने हैं, क्या आपने भगवान को देखा है? ओके, बहुती अची सवाल है, बड़ा परसनल सवाल है, क्या मैंने भगवान को देखा है? वेल, मैं इस बारे में explicitly हाया ना तो नहीं होगा, लेकिन मैं हाया ना आपके उपर छोड़ेता है, अगर कोई भी विक्ति हो, जिसका की बहुती flourishing career हो, और he has got all comforts in life, पर वो विक्ति छोड़ देता सब कुछ, और भगवान की सेवा में 100% नुक तो जाता है, तो क्या ऐसे वि और भवान को देखना या ना देखना इतना जुरूरी नहीं होता है, most important is कि क्या हम भवान की सेवा कर रहे या नहीं कर रहे है, देखा तो दुर्योदन ने भी था, देखा तो शकुनी भावा ने भी था, पर क्या अकल ले उन्होंने, भांजे, वो यी करते रहागा ये बस तो इसलिए देखना है इतना रहे नहीं है, लेकिन आपने सेवा की कि नहीं की, लेकिन हाँ कही नहीं देखो जो विक्ति अपना जीवा सेक्रिवाइस करता है, इसको कहीं महा रिभूतियां है, and they were very successful, ऐसा नहीं, they were materially fried out से, तो इसलिए फिर आ गए चलो यार थोड़ा भक आपने बुद्धी का इसमार करिए, कि क्या कोई भवान का अनुभव absolutely बिलकुछ उसने नहीं कि हुआ, क्या उपना जीवन देखा भवान के लिए, कहने है कुछ ना कुछ ना कुछ ना experience किया है भवान का, चो कितना किया है, क्या किया है, well, that is beyond words, आप भी experience कर सकते हैं आयत ये ग्रन्था वतार है, श्रीमाद भागत रमसो, here is Krishna, तो इस तरह से आप भवान को देखते भी हैं, और इसके लाव भी जो जिस तरह से आप देखने बात कर रहे हैं, वैसे भी इस कौम ने डिवोटीस हैं जिन भवान को देखे हैं, इसलिए उन्हा अपना पूरा जीवन मैं मोस्ट पर्फेट स्पिरिफ्वादी, पाथ भक्ति, और अधित्या, अधित्या means shining like the sun, so keep shining by chanting Hare Krishna and then you get to see Krishna, the Supreme Aditya, Krishna.